प्रिय छात्रों नमस्कार। आज हम लोग class 10 maths के प्रश्नावली 6.3 के प्रश्न संख्या 14 को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या 14 है, एक त्रिभुज एबीसी की भुजाएं एबी और एसी तथा माध्यिका एडी एक अन्य त्रिभुज की भुजाओं पीक्यू और पीआर तथा माध्यिका पीएम के क्रमशः समानुपाती है। दर्शाइए कि त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज पीक्यूआर है। और इस प्रश्न में कोई भी आकृति नहीं दिया गया है, हमें प्रश्न को पढ़कर आकृति तैयार करना है। तो यहाँ हमने एक आकृति बना लिया है जिसमें एक त्रिभुज एबीसी, एबीसी एक त्रिभुज है की भुजाएं एबी और एसी, तो एबी भुजा और एसी भुजा तथा माध्यिका एडी, एडी माध्यिका है, एक अन्य त्रिभुज की भुजाओं पीक्यू और पीआर तथा माध्यिका पीएम के क्रमशः समानुपाती है। पीक्यू, पीआर तथा माध्यिका पीएम के क्रमशः समानुपाती है। तो दर्शाइए कि त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज पीक्यूआर है। ठीक है, तो आइए जो चीज दिया गया है पहले इसको लिख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो लिखेंगे हल दिया है एबी बटा पीक्यू, ठीक है, ये दोनों का अनुपात क्या है, बराबर है क्योंकि समानुपाती है। ठीक है, तो एबी बटा पीक्यू बराबर एसी बटा पीआर बराबर एडी बटा पीएम, एडी बटा पीएम। ठीक है, ये चीज दिया गया है। ठीक, तो हमें सिद्ध क्या करना है, सिद्ध करना है कि त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज पीक्यूआर है। ठीक है, लिखेंगे सिद्ध करना है त्रिभुज एबीसी समरूप त्रिभुज पीक्यूआर है। ठीक है, तो हम लोग ऐसे सिद्ध नहीं कर सकते हैं, इसके लिए हमें कुछ रचना करना पड़ेगा। और रचना क्या करना पड़ेगा, देखिए एबी के मध्य बिंदु कोई लेना पड़ेगा। ठीक है, चलिए हम ले लेते हैं, इसका नाम दे देते हैं ई, और पीक्यू का मध्य बिंदु ले लेते हैं यहाँ पर, इसका नाम देते हैं एन। ठीक, इसके बाद ई से डी को मिला देंगे और एन से एम को मिला देंगे। ठीक है, और रचना में लिखेंगे ईडी समांतर एसी तथा एनएम समांतर पीआर। ठीक है, अब ये क्यों है मैं अभी आपको बताऊंगा। ठीक, ई बिंदु जो है ए बी का मध्य बिंदु है। ठीक है, तो लिखेंगे ई ए बी का मध्य बिंदु है, ए बी का मध्य बिंदु है तथा एन पी क्यू का मध्य बिंदु है, पी क्यू का मध्य बिंदु है। ठीक है, देखिए, और जब इस मध्य बिंदु को इससे मिला देंगे, ठीक है, तो क्लास नाइन्थ में हम लोगों को पढ़ना था मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम। ठीक है, उसमें क्या कहा गया था, यदि एक त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से होकर, ठीक है, तो एक त्रिभुज के एक भुजा के मध्य बिंदु से होकर दूसरी भुजा के समांतर, यानी कि इस भुजा के समांतर, ठीक है, अगर कोई रेखा खींची जाती है तो वह तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। ठीक है, तो इस भुजा को समद्विभाजित करती है। ठीक है, ये है मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम। ठीक है, तो यहाँ कारण लिख देंगे मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम। ठीक, देखिए इसके साथ ही ये क्या हो जाएगा, देखिए ईडी जो है, ईडी रेखा, ठीक है, एसी रेखा का आधा है। ठीक है, यह जो है मध्य बिंदु का प्रमेय का कहना है। ठीक है, मध्य बिंदु का प्रमेय कहता है कि त्रिभुज की दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाले, ठीक है, तो एक भुजा ए है और एक भुजा ए है। ठीक है, तो इस भुजा का मध्य बिंदु ए हो गया मध्य बिंदु प्रमेय का विलोम से, ठीक है, और इस भुजा का मध्य बिंदु ए है। ठीक है, तो दो भुजा के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा जो होती है वह तीसरी भुजा के समांतर होती है और तीसरी भुजा के लंबाई का आधा भी होता है। ठीक है, तो एसी का क्या हो जाएगा, ए, समांतर हो जाएगा ईडी और एसी का आधा भी हो जाएगा ईडी। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे कर देते हैं। ठीक है, तो इसको हम लिख सकते हैं ईडी बराबर ईडी बराबर एसी का आधा, ठीक है, आधा किसका, एसी का, ठीक, तथा एनएम बराबर आधा किसका, पीआर का। ठीक है, कारण क्या देंगे, मध्य बिंदु प्रमेय, मध्य बिंदु प्रमेय, ठीक है, ये हो जाएगा इसका कारण। ठीक, अब चलते हैं ऊपर। देखिए ऊपर में क्या है, ए बी बटा पी क्यू, ए सी बटा पी आर, ए डी बटा पी एम। ठीक है, इसको लिखेंगे ए बी बटा पी क्यू बराबर ए सी बटा पी आर बराबर ए डी बटा पी एम। ठीक है, अब देखिए अगर हम ए बी को आधा करें, ए बी को अगर हम आधा करेंगे तो ए ई होगा और ई बी होगा। ठीक है, तो इसको न लिख करके हम लोग इसको लिखेंगे क्योंकि त्रिभुज ए ई डी को हमें समरूप करना है। ठीक है, इसके साथ पी एन एम के साथ, इस वाले त्रिभुज के साथ, इस त्रिभुज को करना है इस त्रिभुज के साथ। ठीक है, तो ए बी को अगर हम आधा कर दें तो क्या हो जाएगा, ए ई हो जाएगा। ठीक है, यहाँ लिखेंगे एक बटा दो किसका, ए बी का, और एक बटा दो किसका, पी क्यू का, बराबर इसको भी एक बटा दो करेंगे, एक बटा दो ए सी का और एक बटा दो पी आर का, और इसको जैसे है वैसे ही रहने देंगे, ए डी बटा पी एम। ठीक, क्योंकि देखिए हमें इस त्रिभुज को समरूप करना है ए ई डी इसको और पी एन एम इसको। ठीक है, तो इस त्रिभुज में ए डी है और इस त्रिभुज में पी एम है। ठीक है, तो इसको जैसे है वैसे ही रहने देंगे। अब देखिए यहाँ एक बटा दो ए बी का, ठीक, तो ए बी का आधा, ठीक, तो ए बी का आधा क्या है, ए ई है इस वाले त्रिभुज में, तो यहाँ लिखेंगे ए ई और इस वाले त्रिभुज में लिखेंगे पी एन बराबर, इसको देखिए एक बटा दो ए सी, एक बटा दो ए सी, तो ए सी का आधा। ठीक है, तो हमने अभी आपको बताया था कि ए सी का आधा क्या होता है, तो ई डी होता है। ठीक है, यानी कि ई डी के बराबर हो जाएगा ए सी का आधा। ठीक, तो इसके जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, ई डी लिख सकते हैं, तो यहाँ लिखेंगे ई डी। और इसी प्रकार इस त्रिभुज में, यानी कि अगर हम पी आर को आधा करते हैं तो क्या होता है, एन एम होता है। क्या होता है, एन एम। ये जैसे है वैसे ही रहेगा, ए डी बटा पी एम। ठीक, अब देखिए इस छोटे वाले त्रिभुज में देखना है, ए ई पी एन के बटा में है, ई डी एन एम के बटा में है और ए डी पी एम के बटा में है। ठीक है, यानी कि इस त्रिभुज का तीनों भुजा और इस त्रिभुज का तीनों भुजा क्या है, एक ही अनुपात में है। ठीक है, तो हम लोग लिख सकते हैं भुजा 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 समरूपता से कि ए वाला जो त्रिभुज है और ए वाला त्रिभुज है, ये दोनों त्रिभुज क्या है, समरूप है। ठीक है, यहाँ लिख सकते हैं इसलिए साइड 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 समरूपता से त्रिभुज ए ई डी, ए ई डी समरूप है किसके, त्रिभुज पी एन एम के, पी एन एम के, ठीक है। और जब ये दोनों त्रिभुज समरूप है तो इसका संगत कोण बराबर होगा, ठीक है। तो ए वाला कोण और ए वाला कोण दोनों कोण बराबर होगा। चलिए इसका नाम देते हैं एक और इसका नाम दे देते हैं दो, ठीक है। तो इसलिए कोण एक बराबर हो जाएगा कोण दो के, ठीक है ना। अब देखिए जैसे हमने ई से डी को मिलाया है, ठीक है, एसी के समांतर, ठीक इसी प्रकार से अगर हम इस डी बिंदु से एसी के मध्य बिंदु को मिलाकर ए बी के समांतर अगर एक रेखा खींच दें इस तरीके से ऐसे, ठीक है, और इस ये जो त्रिभुज बनेगा, जैसे कि यहाँ हम मिला देते हैं आपको, जैसे एक त्रिभुज अगर हम यहाँ बना लें इस तरीके से, फिर यहाँ बना लें, ठीक है, और इस त्रिभुज का यहाँ इस बिंदु का कुछ नाम दे दें, ठीक है, और इस बिंदु का कुछ नाम दे दें, ठीक। तो ए वाला जो त्रिभुज है और ए वाला त्रिभुज, ये दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएगा, ठीक है। और इसके साथ जो कोण बनेगा यहाँ पर ए वाला कोण और ए वाला कोण, ठीक है, जैसे हमने इस दोनों त्रिभुज को समरूप किया है वैसे ही इस दोनों त्रिभुज को समरूप कर देना है, ठीक है। अगर एक को आप कर लिए हैं तो दूसरा को करने की जरूरत नहीं है, मैं अभी आपको बता दूंगा, ठीक है। इसका नाम दे देंगे तीन और इसका नाम दे देंगे चार, ठीक है। तो एक दो बराबर हो गया है। इसी प्रकार अगर ये दोनों त्रिभुज समरूप हो जाएगा तो तीन चार कोण भी क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ लिखेंगे इसी प्रकार कोण तीन बराबर हो जाएगा कोण चार के, और इसका नाम दे देंगे समीकरण एक, इसका नाम दे देंगे समीकरण दो, ठीक है। अब समीकरण एक और दो को जोड़ेंगे, समीकरण एक और दो को जोड़ने पर, ठीक है, इधर वाला को एक तरफ जोड़ेंगे और इधर वाला को एक तरफ जोड़ेंगे, तो कोण एक प्लस कोण तीन और इधर हो जाएगा कोण दो प्लस कोण चार, ठीक। अब कोण एक और तीन को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, कोण ए आएगा, और कोण दो और चार को जोड़ेंगे तो कोण पी आएगा, ठीक है। तो कोण ए बराबर हो जाएगा कोण पी के, ठीक है। इसका नाम देते हैं समीकरण तीन, ठीक है। अब चलिए जिस दो त्रिभुजों को हमें समरूप दिखाना है उसमें चलेंगे। तो यहाँ त्रिभुज एबीसी समरूप दिखाना है त्रिभुज पी क्यू आर में, ठीक है। तो इसी दोनों त्रिभुज में अब चलेंगे, तो लिखेंगे अब त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर में, ठीक है। देखिए त्रिभुज ए बी सी, ठीक है, ए बड़ा वाला त्रिभुज और त्रिभुज पी क्यू आर ए बड़ा वाला त्रिभुज, ठीक है। इसमें कोण ए बराबर है कोण पी के, कोण ए बराबर है कोण पी के, ठीक है, कहाँ से, समीकरण तीन से, ठीक है। तो यहाँ लिख देंगे कारण में तीन से, ठीक। अब इस दोनों त्रिभुज में ए बी बटा पी क्यू है और ए सी बटा पी आर है, ठीक है, इस कोण के दोनों साइड वाला भुजा, ठीक है। यहाँ देखिए क्या है, ए बी बटा पी क्यू बराबर ए सी बटा पी आर, इसको लिखेंगे ए बी बटा पी क्यू बराबर ए सी बटा क्या है, ए सी बटा पी आर, ठीक। और हम जानते हैं कि अगर किसी त्रिभुज में एक कोण बराबर होता है और उसके साइड वाला दोनों भुजा बराबर होता है, त्रिभुज समरूप आता है, ठीक है। तो ये तो दिया गया था, यहाँ लिखेंगे दिया है, ठीक है। तो ये दोनों त्रिभुज का हो जाएगा समरूप हो जाएगा, दो भुजा है और एक कोण है, ठीक है। यहाँ साइड एंगल साइड, इसलिए समरूपता से त्रिभुज एबीसी समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, पी क्यू आर के, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो unlock study के प्लेलिस्ट में या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।